कर्मचारी को पुरान न्याय मिलेगा मेरे परिवार जनों कल्ट कोंग्रेस ने एक अलग लाप आरा अपना शुरू कर दिया है ये कॉंग्रेस के नेता कहते हैं जितनी आबादी उतना हग मैं कहता हूँ इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वो आबादी गरीब है और इसलिए मेरे लिए गरीब ही सबसे बड़ी आबादी है और गरीब का कल्यान यही मेरा मकसद है मैं सोच रहा था कि पूर्वप्रदानमंत्री मनमोंसी जी क्या सोच रहे होंगे भारत के पूर्वप्रदानमंत्री मनमोंसी जी तो कहा करते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हग माइनोरिटी का है अलपसंख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है अब कॉंग्रेस कह रही हैं कि आबादी तै करेगी कि पहला का हग किसका होगा यानि क्या अब अलपसंख्यकों का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या और आबादी के ही अहिसाब से ही अपताय होने वाला है तो पहला हग किसका होगा भाई किसका होगा आबादी किसकी ज्यादा है किसका हग होगा जेरा कॉंग्रेस वाले स्पस्ता करे क्या आबादी के हिसाब हग मिलेगा क्या तो क्या आल्प संख्यों को कॉंग्रेश हटाना चाहती है क्या तो क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हग ले ले क्या मेरे परिवार जनो मैं पिछले काफी समय से कह रहा हूँ और फिर आज दोरा रहा हूँ कि कॉंग्रेश पार्टी को अब कॉंग्रेश के लोग नहीं चला रहे कॉंग्रेश के बड़े बड़े नेता मुँपे ताला लगा के बैटे हैं न उनको पूछा जाता है न वो यह सब देख करके बोलने की हिम्मत करते हैं अब तो कॉंग्रेश को आउट्सोर्स कर दिया गया है कॉंग्रेश को अब ऐसे लोग चला रहे हैं पर्दे के पिछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं ऐसे खेल खेल रहे हैं जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए है कॉंग्रेश के लिवी कीमत पर देश के हिंदूों को बाट कर भारत को तबाह कर देना चाहती हैं कॉंग्रेश गरीबों को बाटना चाहती है मोदी ने पिछले दस सान में सारी योजना ऐसी बनाई ताकि गरीबों में एक आत्म विश्वास पैदा हुआ है और मेरे लिए तो इस देश का गरीब यही सबसे बड़ी जाती है यही सबसे बड़ी बिलादी है अगर गरीब का भला हो गया देश का भला अपने आप हो जाएगा आज तक कॉंग्रेश ने ये खुलासा नहीं किया है कि Congress ने एक दूसरे देश के साथ क्या गुप्त समझोता किया है लेकिन देशे देख रहा है इस समझोते के बाद Congress और ज्यादा भारत की बुराई करने में मज़ा आने लगी है भारत के अच्छी बातों को बूरी तरह पेश करने में मैं जा रही है ऐसा लगता है जैसे उनका भारत का प्रेमी कम होता जा रहा है मैं सभी देशवासियों आपको आगाह करता हूँ कॉंग्रेस और उसके सयोगों की इस नई साजीश हमें सतक रहना चाहिए और अगर हक की बात कर रही है तो मैं कहूंगा कि इस देश के संसाधनों पर पहला हक भारत के गरीब का है गरीब चाहे वो दलीत हो गरीब चाहे वो पिछडा हो गरीब चाहे आदिवासी हो गरीब चाहे सामान्य वर्ग से हो हमें सबसे बड़ी जाती मेरे लिए गरीब है हमें गरीब की चिंता करनी है हमें गरीब का जीवन बदलना है कॉंग्रेस देश के लोगों में आपसी खाई बढ़ाना चाहती है वैर भाव बढ़ाना चाहती है इसलिए कॉंग्रेस अब पुरी नई भाशा बोलने लगी है मेरे परिवार जनो कॉंग्रेस के दसोकों के शासन ने देश को सिर्फ गरीबी दी है कॉंग्रेस ने समाज को जाती के आधार पर बाटने का ही काम किया है ताकि इनका वोट बेंक सुरक्षित रहे कॉंग्रेस आज भी इसी काम में जुटी है आज भी यहां 37 गड़ में अलग-अलग समाज अपने हक के लिए आवाज उठा रहे है लेकिन कॉंग्रेस के सरकार साजिस के तहत उन्हें जेल में डाल देती है उनकी आवाज को दमाने में जुटी है दूसरी तरह भाजबा सरकार सामाजी ज्ञाय के लिए पूरी तरह समर्पित है हाल में ही संसद में महरा महरा समाज को एसी वर्ग का दर्जा दिया गया है इस समाज की अमांग भाजबा सरकार ने पूरी की है वर्षों तक अपने दिकारों से वंचीत रहे अवारा आधिवासी वर्गों को एस्टी का दर्जा देकर भाजवा सरकार ने एक एत्यास निर्णे लिया यानि जिनकी सूथ कॉंग्रेज ये कभी नहीं लिए उनको हक देने भाज़पा हमें से आगे रही है मोधी की गारंटी बटलाब हर गारंटी पुरा होने की गारंटी कॉंग्रेज ने महलाओं को भी दसकोता कारक्षन के बिना दोके में रखा नारी शक्ति बंदन अधिनियम आधिवासी बेटी हमारी माननी राजपती दवपती मुर्मुर्जी के हथ ताक्षर से कानून बन गया है अब यहां के स्टी समाज सभी बैनों के लिए विजान सबार और लोग सबा में 33% सित्यारक्षित हो गई है इसलिए कॉंग्रेज के कुशासन को हटाना है और बाजपा के सूशासन को लाना है इसलिए पूरे बस्तर को जगदेलपूर को 36 गड़ को आज एक संग्यल पर लेना है यहां कॉंग्रेज के कुशासन को हटाएंगे और बाजपा के सूशासन को लाएंगे जब विकांस का डबल इंजिन यहां फिर लगेगा यहां बाजपा का मुख्यमंतिर बेरेगा तो फ रजयों एक सबस्टार तो पर लेखना है यहां छो ओबल रस्तर के साथ प्रूव सेताया है झालो और लिकांस सबस्तर को इसलिए रस्तर को जबल मुगने फिकांस सेथ़ के बेदू together को अबला अबलाएं प्रस्तर को ओला पर लेना है यहां यहां पर दो परह की हैं